हेलो फ्रेंड्स, योयो रेसिपीज से मैं प्रीति गुप्ता आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं मटर मशरूम मसाला। तो आइए जानते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी। मशरूम 200 ग्राम, मटर फ्रोज़न या फ्रेश एक कप, प्याज कटे हुए तीन चौथाई कप, टमाटर चार मीडियम, ऑयल दो टेबलस्पून, जिंजर गार्लिक पेस्ट एक टेबलस्पून, नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्च पाउडर एक टीस्पून, धनिया पाउडर एक टेबलस्पून, गरम मसाला आधा टीस्पून, हल्दी पाउडर एक पिंच, जीरा एक टीस्पून, क्रीम या मलाई तीन टेबलस्पून, धनिए की कटी हुई पत्तियाँ एक चौथाई कप, हरी मिर्च तीन से चार, देगी मिर्च आधा टीस्पून। तो आइए अब हम मटर मशरूम मसाला बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने सबसे पहले जो हमने ये टमाटर लिए हैं, इसमें हमने हरी मिर्च डालकर इसको हमने इसका प्यूरी बना लिया है। और अब हम जो ये मशरूम्स हमने लिए हैं, इनको हमने काट लिया है। ये देखिए, इसको हमने इस तरीके से काटा है। हम इसे पहले बीच में से इसे काट लेंगे और उसके बाद हमने इसके चार पीसेस कर लिए हैं। देखिए, हमने सभी मशरूम्स को भी काट लिया है। तो अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले कढ़ाई लेंगे और गैस हम ऑन कर देंगे और कढ़ाई में अब हम ऑयल डालेंगे। और अब हम इसमें जीरा डालकर जीरा को अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए हमारा जीरा भुन गया है और अब हम इसमें प्याज भी डालकर इसको अच्छे से भून लेंगे, जब तक कि हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन कलर की नहीं हो जाती। ये देखिए हमारी प्याज अच्छे से भुन गई है, ये गोल्डन ब्राउन हो गई है। और अब हम इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट भी डालकर इसको दो मिनट और भून लेंगे। और अब हम इसमें टमाटर और हरी मिर्च की जो हमने प्यूरी बनाई हुई है, उसको भी अब हम इसमें डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और अब हम इसमें नमक डालेंगे और इसमें अब हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। अब हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। अब हम इसमें धनिया पाउडर भी डाल देंगे। और अब हम इसमें देगी मिर्च पाउडर भी डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसको तब तक भूनेंगे जब तक कि टमाटर घी नहीं छोड़ देते। ये देखिए हमारा मसाला अच्छे से भुन गया है। इसमें से ऑयल अलग दिख रहा है। अब हम इसमें मटर डालेंगे और अब हम इसमें मशरूम्स भी डाल देंगे। मटर इसमें हमने फ्रोज़न यूज़ किए हैं। आप चाहें तो फ्रेश मटर भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें पानी भी डाल देंगे और पानी डाल के हम इसको लो फ्लेम पर इसको ढक के पकने के लिए रख देंगे, जब तक कि मटर हमारे अच्छे से गल नहीं जाते। ये देखिए हमारी मटर जो है वो अच्छे से गल गई हैं। और अब हम इसमें क्रीम डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप क्रीम की जगह जो घर में दूध पे मलाई होती है, उसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम इसमें गरम मसाला पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके इसे हम दो मिनट और पकाएँगे। ये देखिए हमारी सब्ज़ी को पकते हुए दो मिनट हो गए हैं और ये अच्छे से कुक हो गई है। और अब हम इस पर कटी हुई धनिए की पत्तियाँ डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस अब हम बंद कर देंगे। हमारी मटर मशरूम जो कि हमने बिना ग्रेवी के बनाई है, हमारी बनके तैयार है। ये देखिए हमारी ड्राई मटर मशरूम मसाला बनके तैयार है, जो कि बहुत ही टेस्टी बनी है। अगर आप प्याज या लहसुन नहीं खाते हैं तो आप इन्हें अवॉइड भी कर सकते हैं। आप इनके बिना भी यह सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बना सकते हैं।
आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने कमेंट्स मेरे साथ शेयर कीजिए। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much and have a nice day.